हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको हरे धनिया के स्टेम से दो रेसिपी बनाना बताऊंगी।
हम जब भी कोई रेसिपी बनाते हैं तो लास्ट में उसमें हरा धनिया ज़रूर ऐड करते हैं। इससे न केवल सब्जी का कलर अच्छा आता है बल्कि सब्जी का टेस्ट भी बढ़ जाता है। लेकिन हम सब्जी में केवल धनिया के पत्ते या उसके सॉफ्ट स्टेम्स ही यूज करते हैं, जिसके कारण हमारे काफ़ी सारे स्टेम्स वेस्ट हो जाते हैं। ग्रीन लीफी सब्जियों में कितना न्यूट्रिशन होता है वो हम सभी को पता है, इसलिए हमें इनको कभी भी वेस्ट नहीं फेंकना चाहिए। आज मैं इन्हीं स्टेम्स से आपको दो रेसिपी बनाना बताऊंगी।
मेरी पहली रेसिपी है
धनिया के स्टेम्स की सब्जी और दूसरी है इन स्टेम्स से प्रॉपर चटनी कैसे बनाई जाए। इस वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखिएगा और अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा।
तो आइए वीडियो शुरू करते हैं।
ये मैंने हरे धनिया का एक बंच लिया था, काफ़ी मोटा धनिया का बंच था जिसके मैंने इस तरह से पत्ते साफ करके निकाल लिए हैं और जो स्टेम्स थे उन्हें इस तरह से निकाल लिया है। पीछे इस तरह से मोटे स्टेम्स थे जिसमें काफ़ी मिट्टी थी, मैंने उसको हटा के अलग कर दिया है। उसमें जो कोई और घास था वो भी मैंने हटा दिया है। इसमें कुछ इस तरह के स्टेम्स थे। इस तरह के स्टेम्स को हम ना चटनी में ना सब्जी में किसी भी रेसिपी में यूज नहीं करेंगे क्योंकि ये उसका टेस्ट ख़राब कर सकता है। कोई स्टेम्स इस तरह का है, इतना मोटा है तो भी चलेगा, लेकिन इस तरह का स्टेम्स हमें नहीं लेना है। इसको भी हम कचरे में निकाल देंगे। और जो बाकी स्टेम्स हैं सबको आपको इस तरह हाथ में पकड़ के दूसरे हाथ से इन्हें बारीक बारीक चॉप कर लेना है। अगर कभी आप इन स्टेम्स की रेसिपी तुरंत न बना पाएँ तो आप इसे एक simple पॉली बैग में डालकर रख दें। आठ से दस दिन तक फ्रिज में ये आपको ऐसे के ऐसे ही मिलेंगे।
अब देखते हैं हमें सब्जी बनाने के लिए क्या क्या चाहिए।
एक बंच के स्टेम्स क्वांटिटी आप देख सकते हैं। एक मीडियम साइज टमाटर, एक आलू, हाफ टेबल स्पून यूज करेंगे हम लेमन जूस और इसमें थोड़ी सी डालेंगे हम मटर। अभी क्योंकि गर्मियों का मौसम है इसलिए मैंने यहाँ पर सफल मटर ली है। पहले हम सब्जियों को बारीक चॉप कर लेंगे। सब्जियों को मैंने चॉप कर लिया है। आलू को मैंने थोड़ा पतले स्लाइस में चॉप किया है जिससे कि ये जल्दी कुक हो जाए। अब करते हैं तड़के की तैयारी। मैंने एक कढ़ाई में one and half tablespoon oil डालकर इसे गर्म होने के लिए रख दिया था। इस सब्जी को बनाने के लिए आप कोई भी कुकिंग ऑयल ले सकते हैं। अब इसमें डालेंगे एक पिंच हींग, वन फोर टेबल स्पून जीरा, वन फोर टेबल स्पून से थोड़ा सा ज़्यादा धनिया पाउडर, वन फोर टेबल स्पून हल्दी। अब इसमें डालेंगे चॉप टमाटर और हरी मिर्च। मैं जनरली सब्जी को बनाने में तेल कम यूज करती हूँ। अगर मुझे ज़रूरत लगेगी तो मैं टमाटर को भूनने के लिए थोड़ा सा पानी ऐड करके इसको अच्छे से कुक कर लूँगी। नमक स्वाद अनुसार। इस सब्जी को हम थोड़ा स्पाइसी बनाएंगे, इसलिए डालेंगे वन फोर्थ टेबल स्पून लाल मिर्च पाउडर। देखिए हमारे टमाटर अच्छे से भुन चुके हैं। अब इसमें डालेंगे हरी मटर,
चॉप्ड आलू और धनिया के स्टेम्स।
अब इसमें डालेंगे थोड़ा सा पानी ताकि हमारी सब्जी अच्छे से कुक हो पाए। पानी हमें ज़्यादा नहीं डालना है, बस इतना ही डालना है कि हमारी सब्जी अच्छे से कुक हो पाए।
अब इसे ढककर स्लो फ्लेम पर कुक कर लेंगे। हमारी सब्जी अच्छे से कुक हो चुकी है। इसे कुक होने में पूरे आठ मिनट लगे हैं। मैंने बीच में इसे खोलकर एक से दो बार चलाया था। अब सबसे लास्ट में ऐड करेंगे हम इसमें नींबू का रस।
आप इसे जब हमने पानी ऐड किया था उस समय भी ऐड कर सकते हैं और लास्ट में भी ऐड कर सकते हैं। और जैसे कि हम सभी सब्जियों को बनाने के बाद उसमें ऐड करते हैं हरा धनिया, थोड़ा सा हरा धनिया हम इसमें भी ऐड करेंगे। और देखिए हमारी बहुत ही अच्छी सब्जी बनकर तैयार हो चुकी है।
अब इसे पराठे या चपाती के साथ सर्व कीजिए। मेरी दूसरी रेसिपी यानी स्टेम से बनाएंगे हम चटनी, जिसका टेस्ट बिल्कुल हरी धनिया की चटनी जैसा ही होता है।
सबसे पहले हरे धनिया के जो स्टेम्स हैं उनको रफली चॉप कर लें। ऐसा करने से क्या होता है कि जब आप इसकी चटनी बनाते हैं तो तो वो स्मूथ बन जाती है, और अगर आप ऐसे ही चटनी बनाते हैं तो उसमें थोड़ा सा रेशा रह जाता है। चॉप्ड स्टेम्स को एक मिक्सी जार में ले लें, उसमें डाल लेंगे थोड़ा सा कच्चा आम, एक हरी मिर्च। अब इसमें थोड़ा सा पानी डालकर इसे ग्राइंड कर लें। एक दो मिनट ग्राइंड करने के बाद एक बार मिक्सी जार को उतार कर ये चेक कर लें कि इसमें और पानी तो नहीं डालना है। जब इसका थोड़ा सा पेस्ट बन जाता है तो उससे हमें आइडिया हो जाता है कि इसमें कितना नमक डालना है। आप डाल लेंगे इसमें सफ़ेद नमक और अब इसे अच्छे से ग्राइंड कर लें। और देखिए हरे धनिया के स्टेम से हमारी कितनी अच्छी चटनी बनकर तैयार हुई है। इसे एक बाउल में निकाल लें।
इसके अलावा आप coriander stems को पालक पनीर या साग बनाने में भी यूज़ कर सकते हैं।